प्रथमः पाठः। वर्णमाला। पुनरावृत्तिः। वर्णः। ध्वनियों के उन लिखित चिन्हों को वर्ण कहते हैं, जिनके खंड नहीं किए जा सकते। संस्कृत वर्णमाला में कुल छियालीस वर्ण होते हैं। स्वराः। जिन वर्णों के उच्चारण करने में किसी अन्य वर्ण की सहायता नहीं लेनी पड़ती है, उन्हें स्वर कहते हैं। संस्कृत में स्वर वर्णों की संख्या तेरह होती है। ह्रस्व स्वराः अ, इ, उ, रि, लृ। दीर्घ स्वराः आ, ई, उ, ऋ। संयुक्त स्वराः ए, ऐ, ओ, औ। व्यंजनानि। जिन वर्णों के उच्चारण में स्वर वर्णों की सहायता ली जाती है, व्यंजन वर्ण कहलाते हैं। संस्कृत में व्यंजन वर्णों की संख्या तैंतीस होती है। स्पर्शाः क, ख, ग, घ, ङ। क वर्गः च, छ, ज, झ, ञ। च वर्गः ट, ठ, ड, ढ, ण। ट वर्गः त, थ, द, ध, न। त वर्गः प, फ, ब, भ, म। प वर्गः अंतस्थाः य, र, ल, व। ऊष्माणः श, श, स, ह। संयुक्त व्यंजनानि। जब एक व्यंजन दूसरे व्यंजन से मिलता है तो संयुक्त व्यंजन बनता है, जैसे क जमा श क्ष, श जमा र श्र, त जमा र त्र, द जमा य द्य, ज जमा ञ ज्ञ, द जमा व द्व। अयोगवाहः अंग अनुस्वार एवं अह विसर्ग को अयोगवाह कहते हैं। इन्हें क्रमशः बिंदु तथा विसर्ग चिन्ह द्वारा दर्शाया जाता है। व्यंजनों में स्वर जोड़ना। क जमा अ क, क जमा आ का, क जमा इ की, क जमा ई की, क जमा उ कु, क जमा ऊ कू, क जमा रि क्री, क जमा ऋ क्री, क जमा ए के, क जमा ऐ कै, क जमा ओ को, क जमा औ कौ।
वर्ण विन्यासः। काक, क जमा आ, का जमा क जमा अ, क, अकारांत। रमा, र जमा अ, र जमा म जमा आ, मा, आकारांत। रवि, र जमा अ, र जमा व जमा इ, वि, इकारांत। नदी, न जमा अ, न जमा द जमा ई, दी, ईकारांत। साधु, स जमा आ, सा जमा ध जमा उ, धु, उकारांत। भानु, भ जमा आ, भा जमा न जमा उ, नु, ऊकारांत। मातृ, म जमा आ, मा जमा त जमा रि, त्रि, ऋकारांत।